कॉमन पेपर है reading and reflecting on text जो बीएड कोर्स है उसमें ये प्रैक्टिकल एग्ज़ाम होता है। आपको एक प्रैक्टिकल कॉपी बनानी होती है जिसमें डिफरेंट जो सिलेबस दिया गया है उसके मुताबिक उसके क्वेश्चन और आंसर आपको लिखने होते हैं। तो ये ऐसे होती है ये कॉपी तो आपने बना ली होगी, लेकिन उसके क्वेश्चन को जल्दी से याद कैसे रखना है। दूसरी बात ये है कि मोस्टली कॉमनली कौन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो इसमें डिस्कस करूँगा। पहली बात है कि रीडिंग, इसका मीनिंग आपको पता होना चाहिए कि कोई भी वर्ड्स हैं उनको देख के जो मीनिंग हम बनाते हैं अपने माइंड में, आ, समझते हैं, मीनिंग बनाना जो है समझ लेना है। तो रीडिंग का मतलब नॉर्मली, और रिफ्लेक्टिंग का मेन मतलब है कि जो पढ़ते हो टेक्स्ट बुक, ये क्यों लगाया गया है क्योंकि Indian education system text book के बिना आगे बढ़ ही नहीं सका ना सकेगा। तो टेक्स्ट को समझना सरफेस लेवल पर आ, सिर्फ क्वेश्चन का आंसर समझ लेना ये काफ़ी नहीं है, इससे से ज़्यादा उसके मीनिंग पता होना चाहिए। तो जो वो डीप थिंकिंग है रिगार्डिंग वो जो रीड किया है तो उसको रिफ्लेक्शन कहते हैं। रिफ्लेक्शन को और समझना है तो जो आपने पढ़ा है उसका थीम आपको समझ आ गया, जो आपने पढ़ा है क्या उसको प्रैक्टिकल लाइफ से कंपेयर करके देखा, जो आपने पढ़ा है आपके एक्सपीरियंस से कितना मैच करता है, जो आपने पढ़ा है उसको क्रिटिकल थिंकिंग से इवेलुएट कितना करते हो, क्या इसमें राइट है क्या रॉन्ग है, मैं इससे सहमत हूँ नहीं सहमत हूँ, सहमत हूँ क्यों सहमत हूँ, नहीं सहमत हूँ तो क्यों सहमत हूँ, क्या जो आपने पढ़ा है उसकी समरी, कंक्लूजन, इन्फ्रेंसेस उसमें से निकाल सकते हो। तो ये रिफ्लेक्शन के आस्पेक्ट नॉर्मल हैं। तो ये क्वेश्चन क्या आएंगे उसके बारे में बात करेंगे, एक एक क्वेश्चन डिस्प्ले करूंगा, साथ में उसका आंसर डिस्प्ले करूंगा। ये पीपीटी है, यहाँ पर फर्स्ट नॉर्मल क्वेश्चन पूछा जाता है, what are the aims of education as given in national curriculum framework 2005। देखिए ये वीडियो क्यों क्यों बना रहा हूँ, इंपॉर्टेंट इसलिए है सभी बीएड के इंडिया के सारे स्टूडेंट्स के लिए, क्योंकि यही क्वेश्चन सेम जो है नेशनल सॉरी टीईटी में स्टेट लेवल का हो जहाँ सेंट्रल लेवल का हो उसमें पूछे जाते हैं, इसके बिना इसके क्वेश्चन रिपीट होते हैं। दूसरी बात है कि जो नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क में है ये और नए वाले में जो होगा उसके जो राइट आंसर है वो लगातार रिपीट होते हैं। तो फॉर एग्जांपल इसका जो है इसको थोड़ा बड़ा कर लेते हैं, ये जो एम है ज़्यादा होंगे, आपको सभी लर्न नहीं करने हैं, मेन मेन है और इजी कैसे कर सकते हैं ये हमने देखना है, है ना। मैंने पहले लिखा है constructivist and learner centred approach, ये रिपीटेडली आंसर इस जो प्रैक्टिकल है इसमें दिया जा सकता है। अच्छा, हमारे पास और कौन से हैं, इंडिपेंडेंस ऑफ थॉट है, पार्टिसिपेशन इन डेमोक्रेटिक प्रोसेस है, एम्पावर करना, सभी लर्नर को एम्पावर करना, खास करके जो जो एक्सक्लूडेड रहे हैं, मार्जिनलाइज रहे हैं, होलिस्टिक डेवलपमेंट है जिसमें फ़िज़िकल, इमोशनल, सोशल, कॉग्निटिव सारी डेवलपमेंट आ जाती है। हैं, इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट है, लर्निंग, क्वालिटी लर्निंग एनवायरनमेंट है, जो क्वालिटी लर्निंग प्रोवाइड करना है, क्रिएटिव थिंकिंग है, मल्टीकल्चरल एट्रीब्यूट्स हैं, मतलब डिस्क्रिमिनेशन नहीं करना, इंक्लूसिव एजुकेशन रखनी है, सिटीजनशिप के लिए एजुकेशन देनी है। तो इनको याद रखने का तरीका मैंने ये बनाया है, आ, मैंने एक वर्ड लिखा है मल्टी चिप्स, जहाँ मल्टी चिपक, चिपक क्यों से रखा है। तो ये नॉर्मल वर्ड्स होंगे, आगे जाके कोई और एब्रीविएशन बनाऊंगा जो रिपीटेडली इस पेपर में आपकी हेल्प करेंगे। मल्टी से मल्टी डिसिप्लिनरी आंसर बनता है, मल्टी डिसिप्लिनरी अप्रोच और मल्टी कल्चरल, मल्टी लिंग्विस्टिक, है ना, ये आंसर जो नॉर्मली बनेंगे। सी से बहुत ज़्यादा बनती है, क्रिएटिव थिंकिंग है, क्रिटिकल थिंकिंग है, चाइल्ड सेंटर्डनेस है, सिटीजनशिप है। सी से आगे चल के और करेंगे। एच से होलिस्टिक डेवलपमेंट है, इसको ऑलराउंड डेवलपमेंट आप बोल सकते हो, वर्ड को चेंज कर करके बोल सकते हो, है ना। आगे चल के सेल्फ एक्चुअलाइजेशन जैसे ये मीनिंग भी इसके बन सकते हैं। इंडिपेंडेंट ऑफ थॉट है, आई से इंक्लूसिव एजुकेशन है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, रिपीटेड इसमें आंसर होगा। पी से पार्टिसिपेशन है, है ना, लर्निंग प्रोसेस में है और डेमोक्रेटिक प्रोसेस में है। क्यू से क्वालिटी है, क्वालिटी क्या, quality learning environment, quality learner, quality teacher या टीचर की डेवलपमेंट, प्रोफेशनल डेवलपमेंट, ये वाली बातें जो हैं रिपीटेड होंगी एज आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या देखते हैं, what do you mean understand by narrative text. ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि रीडिंग, रीडिंग एंड reflecting है। रीडिंग तो टेक्स्ट की टाइप्स नॉर्मली पूछी जाएगी। तो नरेटिव से, नरेटिव टेक्स्ट से एक बात याद रखनी है कि नरेशन या नरेटिव का जो मीनिंग बनता है वो स्टोरी से बिल्कुल रिलेटेड है। और स्टोरी में क्या होता है कि इवेंट वन जो घटी है, करेक्टर है, उसके बाद दूसरी इवेंट घट रही है, उसके बाद सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, ऐसे है ना। It means कि series of series of events होंगी नरेटिव टेक्स्ट में। ये सेंट्रल आइडिया है। आप इतनी भी बात करते हो तो काफ़ी है, लेकिन इसमें कुछ डिटेल आपने लर्न करना है तो ये हम यहाँ पर बातें कर सकते हैं। ये बड़ी कर दी मैंने। नरेशन में पेन ले लूँगा मैं। एक तो होगी सीरीज़ ऑफ इवेंट, बात हो चुकी है, स्टोरी इतना काफ़ी है, जिसमें एक बिगिनिंग होती है। कोई भी स्टोरी आपने सुनी है, एक बिगिनिंग है। आप फिल्म को भी इससे रिलेट कर सकते हो, फिल्म में भी स्टोरी होती है, उसमें मिडल भी होगा और एंड भी होगा। एंड दुख में या सुख में कोई भी हो सकता है, है ना। करेक्टर होंगे स्पेसिफिक, जो हीरो है, विलन है, वगैरह वगैरह है। तो टाइम एंड प्लेस की इम्पोर्टेंस होती है स्टोरी में, और फर्स्ट पर्सन या थर्ड पर्सन के पर्सपेक्टिव से ज़्यादा होती है। अच्छा, ये क्यों पॉइंट बोल रहा हूँ, जब आपको और कोई टेक्स्ट पूछी जाएगी क्वेश्चन में तो जो है उनसे कंपैरिजन हम कर सकते हैं। तो जो थीम है, मैसेज है, जो कहना चाहता है लेखक, वो जनरली एक्सप्लोर्ड होता है। कन्फ्लिक्ट ज़रूर होगा, दुविधा ज़रूर, हर स्टोरी में एक दुख, दुविधा, टेंशन वाला माहौल, एक टेंस माहौल वो ज़रूर होगी, कोई भी स्टोरी हो, है ना। नरेटिव कंक्लूजन रेजोल्यूशन है, कई बार सजेशन भी देते हैं, मॉरल जो है इम्प्लीकेशन उसकी होती हैं। तो इसमें एग्जाम्पल कौन सी है ये याद रख सकते हैं पहला, और लास्ट में ये याद रख सकते हैं। नॉवेल्स है, शॉर्ट स्टोरीज़ है, पोइट्री को मत रखिए, फोक टेल्स हैं हमारी, मिथ्स है, जूना मोर छतर चढ़ाउन चलिए <laughs> कोई भी आपकी जो स्टोरी है, दुल्ला भट्टी वाला जैसे लोहड़ी चल रही है आज, तो ये अकॉर्डिंग टू बारबारा उन्होंने क्या कहा है कि purpose of narrative text is to entertain, अगर ये क्वेश्चन पूछा जाए एंटरटेन में एक्सप्रेस ऑफ द फीलिंग और इन्फॉर्म एंड परसुएड द, उसको कायल करना है, चेंज करना है, उसकी थिंकिंग को थोड़ा सा बदलना है, ये इन इनके मुताबिक है। नेक्स्ट है व्हाट इज़ एथनोग्राफिकल रिसर्च। दो वर्ड uh, को आप अलग अलग कर लीजिए, एथनो को और ग्राफिक को। आ, वैसे एब्रीवेशन बता देता हूँ साथ में जोड़ के जो समझ सकते हैं। एथनो को कल्चर के मीनिंग लेने हैं। कल्चर में क्या होती हैं आपकी वैल्यूज़ हैं, हैबिट्स हैं, प्रैक्टिसेस हैं, day to day life experiences हैं, आप किसी चीज़ को सेलिब्रेट कैसे करते हो, आपकी नॉलेज है, बिलीफ है, रिलीजन है, है ना, आपके रिलेशनशिप्स हैं कैसे हैं, तो ये सारा कुछ कल्चर में आता है। आ, होता क्या है कि एक रिसर्चर होगा जो कि किसी ग्रुप, मान लीजिए कोई ग्रुप है, वैसे मैं पहले मार्गरेट मीड की ज़रूर बात करूंगा, जो ट्रोब्रिएंडर एक कबीला था उसके कल्चर का पार्ट बन गया, मतलब उसके जा उसमें जाके ट्रोब्रिएंडर जो कबीला था उसमें जाके मीड जो था आ, आ, ये रहने लगी। तो जब रहने लगे वहाँ पर रहना, खाना पीना, सोना जो वो करते हैं वैसे ही करना, इट मीन्स ये पार्टिसिपेंट और बन गए उस कल्चर के, और लेकिन कर क्या रहे हैं, देख रहे हैं, ऑब्जर्व कर रहे हैं। पार्टिसिपेंट ऑब्जर्वेशन ये इसका मेथड होता है एक रिसर्च का। तो ये वो टेक्स्ट होती है। तो इसमें क्या है, अब वो रोज़ देखते हैं कि इनके रिलेशनशिप्स कैसे हैं, ये कैसे सेलिब्रेट करते हैं, हैबिट्स क्या हैं, वैल्यूज़ क्या हैं। मेनली जो स्टैनले हॉल ने एक कोटेशन दी सी adolescence is a period of stress and strain storm and strife तो मीड की ये एथनोग्राफिकल रिसर्च ने ये साबित किया था कि जो ट्रोब्रिएंडर के कल्चर के अडोलसेंट हैं बॉयज़ हैं गर्ल्स हैं, उनमें कोई टेंशन नहीं है। टेंशन का कारण ना होने का कारण भी बताया कि उनमें ओपन सेक्स है, टैबू नहीं है, हमारे समाज में रोक है, टैबू है सेक्सुअल एक्टिविटी इतनी ओपनली नहीं हो सकती तो वहाँ ये जितनी ज़्यादा टैबू है उतनी ज़्यादा टेंशन होगी, ये इस, इस रिसर्च ने बताया था। तो एथनोग्राफिकल रिसर्च जो पहले ये बात है कि रिसर्च होगी, वो रिसर्च को जो ये देखा है उसको डिस्क्राइब करेंगे, वो टेक्स्ट जो है एथनोग्राफिकल टेक्स्ट होती है। तो इसकी विशेषताएँ हम देख लेते हैं यहाँ पर जाके कि क्या क्या होती हैं। कि एथनोग्राफिकल रिसर्च के है एवरी डे लाइफ, और एग्जांपल अगर आपने देनी है क्वेश्चन में पूछा जाता है तो आप everyday life of slum area, rural area और ए, कोई ट्राइब है वो उसका कोई स्कूल का कल्चर है उसको स्टडी कर सकते हैं आप, कॉलेज का, यूनिवर्सिटी का, है ना। तो एथनोग्राफिकल स्टडी है, ये रिसर्च होती है। रिसर्च को जब लिखते हैं तो वो एथनोग्राफिकल बन गई टेक्स्ट। तो ये कन्वे करती है एथनोग्राफिकल रिसर्च को। पार्टिसिपेंट ऑब्जर्वेशन है, ये मतलब वो कम्युनिटी का पार्ट बन जाता है, ये मैं बात बता के हूँ। डिस्क्रिप्टिव होती है ज़्यादातर, description of cultural event practices social life, उसकी जो डिस्क्रिप्शन होती है। इसके मीनिंग जो है कल्चरल कॉन्टेक्स्ट के फिनोमिना के वो एक्सप्लेन किए जाते हैं, बताए जाते हैं। कंटेक्सचुअलाइजेशन मतलब इसकी जनरलाइजेशन नहीं हो सकती इस टेक्स्ट की, वो उसी कंटेक्स्ट उसी कबीले को समझा जा सकता है उस टेक्स्ट से, उससे हम बाकियों को नहीं समझ सकते। ये जो मैं एग्जांपल दे के आऊँ वह कंपैरिजन है कि वहाँ टेंशन नहीं है यार, उस कंटेक्स्ट में हमारे कंटेक्स्ट में है तो कंपेयर करके पता चला है कि ये डिफरेंस जो है ये ये कारण बन, बनते हैं टेंशन का एडोलसेंट का। अच्छा, एथनोग्राफिक टेस्ट ये होलिस्टिक पर्सपेक्टिव होगा कि एक पार्ट को स्टडी नहीं करेंगे, वो कल्चर के हर आस्पेक्ट को स्टडी करेंगे, वेरियस एस्पेक्ट ऑफ कल्चर, है ना। जो ये रिसर्चर है, क्योंकि उसके अपने बायसेस, सब्जेक्टिविटी, रिलीजन, फीलिंग वो हो सकती है, वो टेक्स्ट को प्रभावित करती है। तो रिसर्चर को बताना होता है कि मेरे ये बायसेस थे, जब ये टेक्स्ट पढ़ोगे तो इन बायसेस को परे करके इसको समझने की कोशिश करना। तो उसमें डायरेक्ट कोटेशन होगी, कोई जो इंपॉर्टेंट डायलॉग हैं जो रिपीट कल्चर को रिप्रेजेंट करते हैं, हैबिट्स को, वैल्यूज़ को, प्रैक्टिसेस को, वो इस टेक्स्ट में हो सकती हैं, ठीक है।
तो ये जो थी नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the difference between narrative and autobiographical research narrative का हमने कर लिया है कि स्टोरी को याद रखना है फ़िल्म को याद रखना है कि इवेंट्स है सीरीज़ की करेक्टर है है ना? तो फ़र्स्ट है थर्ड पर्सन में होता है। तो ऑटोबायोग्राफिकल रिसर्च में ऑटो वर्ड पर आप फोकस करोगे ऑटो मीन मैंने बायोग्राफी मीन अपने जीवन की कथा खुद लिखी है। अब मैं ही कैरेक्टर हूँ, मैं ही जो है क्रोनोलॉजिकली पे बचपन में मैं ऐसा था, फिर बड़ा हो गया, फिर ऐसे हो गया, फिर ऐसे हो गया, ऐसे क्रोनोलॉजिकल चलेगी। लेकिन ये नरेटिव सब जो है क्रोनोलॉजिकल नहीं चलेगी, इवेंट्स की सीरीज़ होगी। तो ये ये डिफरेंस इसमें अगर आपने देखने हैं एक क्वेश्चन की तरह पर इस टेबल को आप देख सकते हो। फोकस क्या होगा? नरेटिव का फोकस मोस्टली नॉन फिक्शनल होता है। फिक्शनल सॉरी फिक्शनल ज़्यादा होता है नॉन फिक्शनल कम होता है, इसका रियल ज़्यादा होया। ऑन ऑथर के जो लाइफ एक्सपीरियंस अपने हैं, वो शेयर करने हैं, है ना? तो रियल लाइफ है फिक्शनल है, ये बात हो चुकी है, रिपीट नहीं होनी। ऑथर का रोल क्या है? कि वो स्टोरी का पार्ट हो भी सकता है कि नहीं नहीं भी हो सकता है। यहाँ पर हर हालत में ऑटोबायोग्राफिकल रिसर्च में वो वो स्टोरी का पार्ट होगा, वो करेक्टर होगा, है ना? Point of view first third है, यहाँ पर फ़र्स्ट पर्सन ही होगा, मैं मेरी बात बताऊँगा, है ना? आ, किसी ऑटोबायोग्राफी की बा, बात भी कर सकते हैं, जैसे विंग्स ऑफ द फायर आप कलाम साहब की बायोग्राफी की बात कर सकते हो। पर्पज़ क्या है इसका? एंटरटेनमेंट इसका ज़्यादा है, एजुकेशन है। ये दो ई ई याद रखना है नरेटिव का। ई ये रहा नरेटिव और उसकी ई से एंटरटेनमेंट, ई से एजुकेशन। एजुकेशन ही मतलब मैसेज कन्वे करना है। तो यहाँ पर ऑटोग्राफ का मैं अपनी अपनी एक्सप्रेशन, मैं अपनी लाइफ को एक्सप्रेस करना चाहता हूँ, मैं अपनी लाइफ पर रिफ्लेक्ट करना चाहता हूँ, मैं कहने क्या अच्छा किया, क्या बुरा किया और मैं क्या अच्छा कर सकता था, पर्सनल एक्सपीरियंस मैं शेयर करना चाहता हूँ। तो ये डिफरेंस है इनमें। स्ट्रक्चर क्या है? डेफिनेट प्लॉट होगा, करेक्टर होगे, सेटिंग्स होगी, थीम्स होगा। तो ये क्रोनोलॉजिकली चलेंगे समय के अनुसार, जैसे मैंने बताया। तो ये करेक्टर फिक्शनल, ये बातें रिपीट हो रही है। तो एग्जाम्पल क्या है? नॉवल है, शॉर्ट स्टोरी है, यहाँ पर ऑटोबायोग्राफी है, मेमनिक और ये पर्सनल एसेज हैं, इसकी एग्जाम्पल दी सकती है अगर आपको क्वेश्चन ये पूछा जाता है तो। नेक्स्ट है what are N P E eighty six recommendation related to evaluation. Question पूछा जाता है बार बार, इसको याद करना है। वैसे तो सी सी ई है, रिडक्शन इन एग्जाम स्ट्रेस है, होलिस्टिक असेसमेंट है, सभी एस्पेक्ट को देखना है, फ्लेक्सिबिलिटी बोर्ड एग्जाम में है, credit based evaluation system, grading system, teacher made test है, teacher training evaluation and method है, टीचर की ट्रेनिंग एवेल्युएशन कैसे करनी है उस मेथड की, एस्टेब्लिशमेंट फीडबैक मैकेनिज्म है। तो अगर इनको शॉर्ट में आपने याद करना है, आपको एक वर्ड ही याद करना होगा, टीचर्स चीफ।
C H I E F, कोई भी स्पेलिंग लिख लीजिए, हमें ये शब्द बीच में आने। टीचर से आपके दो बन गए, एक तो टीचर मेड टेस्ट पर एम्फेसिस है और टीचर ट्रेनिंग है, दो ये यहाँ से बन गए। एस से आपका स्ट्रेस बन गया, आ, ये स्ट्रेस है, टीचर ने कम करनी है। अब सी से ये चीफ है, सी से सी से दो बनते हैं, एक कंटिन्यूअस एंड कॉम्प्रिहेंसिव एवेल्युएशन और दूसरा क्रेडिट बेस्ड सिस्टम, इसको एसोसिएट कर लीजिए आप। और एच से होलिस्टिक डेवलपमेंट, होलिस्टिक असेसमेंट, और एफ से फीडबैक मैकेनिज्म और फ्लेक्सिबल बोर्ड एग्जाम है। Teachers chief, teacher G chief भी बोल सकते हो, ग्रेडिंग सिस्टम इसके साथ इसकी मेन इंपॉर्टेंट है। टीचर जी चीफ्स, चीफ्स एस यहाँ भी आप लगा सकते हो, आपको जैसे भी सूट है, आपका नया वर्ड कोई बनता है आप वो बना सकते हो। आ, तो ये हो गया। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन पूछा जाता है जो नॉर्मली है, what are the features and core element of N C F two thousand five, है ना। आ, उसके लिए सिंपल पहले से ही एब्रीवेशन में बना के रखी है, आपने चाइल्ड याद रखना है इसको, जिसको मैं बड़ा किया है it means ये काम आएगा। सी से चाइल्ड सेंटर्ड अप्रोच पहले भी की है, कनेक्टिविटी विद रियल लाइफ है, कंस्ट्रक्टिव अप्रोच है, कल्चरल एंड आर्टिस्टिक हेरिटेज है, ये सी की बात है। और एच से आ गया होलिस्टिक डेवलपमेंट पहले भी किया है, आई से आ गया इंक्लूसिव एजुकेशन पहले भी बात हुई है, इंटीग्रेशन ऐड कर सकते हो, नॉलेज है ना। एल से लाइफ स्किल्स हैं, वैल्यूज़ हैं, और डी से डेवलपमेंट ऑफ टीचर्स हैं। ये आप इसका उत्तर ऐसे याद रख सकते हो। अगर आपको सीधा पढ़ के याद रहता है तो ये एब्रीवेशन बनाने की आपको कोई ज़रूरत नहीं है। एडिशनल इसमें है फ्लेक्सिबल करिकुलम, फ्लेक्सिबिलिटी, फीडबैक, ये भी रिपीट बार बार होते हैं वर्ड। असेसमेंट रिफॉर्म है, एनवायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी बार बार आएगा, ग्लोबल पर्सपेक्टिव है, यूज टेक्नोलॉजी है। अगर आपने इतने उत्तर देने हैं तो अदरवाइज आप आगे बढ़िए। Explain the pedagogy aspect as enlisted in N C F two thousand five. तो इसमें पहले से ही ये जो शुरू में सबसे पहला बनाया था कि कंस्ट्रक्टिविस्ट अप्रोच है, सी से चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन है, value education, activity, assessment, learning. ये याद कैसे रखना है कि सबसे पहले कंस्ट्रक्टिविस्ट अप्रोच और चाइल्ड सेंटर्ड बहुत रिपीट हो रहे हैं, याद हो चुके होंगे। आपने बाद में याद रखना है वैल्यू एजुकेशन, एन सी एफ का 2000 पाई की पेडागॉजी, कोगोजी की ये वाली वी से याद रख लेना, ये वाली वी सी बन गई है value education, V value education है, ए से एक्टिविटी और असेसमेंट एज लर्निंग, ये जो आप मेटा कॉग्निटिव प्रोसेस होती है, जो रिफ्लेक्ट करते हो ये वो वाली, वो वाला आस्पेक्ट है लर्निंग का। हम तीन आस्पेक्ट होते हैं ना असेसमेंट फॉर लर्निंग जब फॉर लर्निंग आता है तो फॉर्मेटिव असेसमेंट है है ना? आ, तो असेसमेंट ऑफ़ लर्निंग ऑफ़ जो है जब सेशन ऑफ़ हो गया एंड हो गया मतलब समेटिव लर्निंग और एज लर्निंग मीन के रिफ्लेक्टिव लर्निंग एज मेटाकॉग्निशन के जो मैं असेस कर रहा हूँ ठीक कर रहा हूँ मैं ठीक ढंग से कर रहा हूँ उसके बारे में सोचना है ना? तो ये हम कर रहे थे हमें कैसे इस उत्तर को याद रखना है। वैल्यूज से एजुकेशन से वी हो गया ए से दो हो गई एक्टिविटी बेस्ड लर्निंग है असेसमेंट एज लर्निंग है एल से ये हो गया एल एल को यहाँ से ला रहा हूँ। लर्निंग बाय डूइंग है लर्निंग एनवायरनमेंट है, जो आप फ्लेक्सिबिलिटी भी कह सकते हो फ्लेक्सिबल लर्निंग एनवायरनमेंट कह सकते हो क्वालिटी लर्निंग एनवायरनमेंट कह सकते हो, कोई भी आप वर्ड यूज़ सिनोनिमसली यूज़ कर सकते हो। एल से ही है लैंग्वेज एंड कम्युनिकेशन तो ये वैल्यू एजुकेशन से जोड़ के आप इस आस्पेक्ट को याद रख सकते हो। आगे भी है अभी है अच्छा। Explain the pedagogy aspect as enlisted in NC वो उसी की उसी का पार्ट चल रहा है। हमने चाइल्ड सेंटर्ड कंस्ट्रक्टिविज्म फिर वैल्यू एजुकेशन और एजुकेशन की आई मैंने निकाली है अगर याद रखना है integrated learning inquiry based learning ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लेकिन ये कंस्ट्रक्टिविस्ट जो पहला वर्ड था उसी का ही पार्ट है। आई से इंक्लूसिव एजुकेशन ये पीछा नहीं छोड़ेगा ये आंसर आप बार बार दे सकते हो। सी सी होलिस्टिक अभी पीछे बात करके आए हैं टीचर जी जो या टीचर्स स्ट्रेस चीफ है ना? ये वर्ड को जोड़ के हमने इवेल्युएशन की बात ऐसे याद रखनी है, पीछे बात कराए हैं हम। आगे चलते हैं। Reflect upon whatever you have read about the environment from the school book क्योंकि आपको आप आ, आ, स्कूल बुक्स को पढ़ने की एक्सरसाइज इसमें कही होती है आपको एक दो चैप्टर पढ़ के जाने हैं कोई है ना? उसके मेन हेडिंग या उस एक चैप्टर को पढ़ लोगे अच्छा होगा क्योंकि टीईटी में आपके याद रखना इसके सिक्सटी क्वेश्चंस होंगे आपके सब्जेक्ट के। अगर मैथ्स है साइंस है तो सिक्सटी क्वेश्चन होंगे सोशल साइंस है सिक्सटी क्वेश्चन होंगे म्यूज़िक है फिजिकल एजुकेशन है सिक्सटी क्वेश्चन होंगे। सिक्सटी में से फोर्टी फाइव क्वेश्चन सीधे ही ये एनसीईआरटी की ये बुक्स में से ही होंगे और जो ये पंद्रह क्वेश्चन बचेंगे इसके लगभग वो पैडागॉजी के होंगे। पैडागॉजी उसकी टीचिंग लर्निंग प्रोसेस के बारे में होगा। तो ये इसलिए ये इसको लर्न कर लेना चाहिए। तो अब आप कैसे रिफ्लेक्ट करोगे? रिफ्लेक्ट कैसे करना है उसके मैंने पहले भी शुरू में बताया रिफ्लेक्शन क्या होती है। आप जो भी चैप्टर या बुक की बात कर रहे हो उसको पहले बताओगे ये ये बुक है जी, ये उसका ऑथर है, ये लेवल है, ये सिक्स्थ क्लास की है एनसीईआरटी की है, पंजाब बोर्ड की है, किसी और बोर्ड की है। तो दूसरा है उसमें कि मीन मेन थीम क्या है वो बता रहे हो, जैसे यहाँ एनवायरमेंटली है तो मेरे पे क्या जो मेरे रिएक्शन उसकी बुक के बारे में क्या है, मैं क्या सोचता हूँ, है ना? वो रियल लाइफ से रिलेटेड उस बुक को किया जा सकता है कि इमेजिनरी है ज़्यादा, है ना? उसके एजुकेशनल इम्पैक्ट क्या बच्चों पर असर होगा, चेंज आ सकता है, इंटरेस्टिंग है नहीं है, क्रिटिक आप उसके नेगेटिव और पॉजिटिव बातें बताना चाहते हो, लेकिन आपको कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म ही करना होगा। कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म हमेशा पॉजिटिव होता है, बहुत क्वेश्चन आता है टीईटी में, तो वो आप इम्प्रूव उस बुक को कैसे करोगे ये दे सकते हो। और टोन पॉजिटिव रखनी है अपनी, रिस्पेक्टफुल रखनी है। अगर आप खुद सत्य के विरोध करके ऐसे करते हो तो इट मीन्स आप डिस्टर्ब्ड हो। तो लास्ट में जो भी आपने बुक पढ़ी है उसकी समरी बतानी है। तो इस क्वेश्चन का आंसर आप ऐसे दोगे, ये बेस्ट होगा। What you have to say about the health issue from the school book. तो जैसे ये पॉइंट्स, कोई भी क्वेश्चन आपको आता है कि reflect on this part of book, reflect on this book, तो आपने ये पाँच सात चीज़ें ही रिपीट करनी है उस बुक या चैप्टर के बारे में। यहाँ पर हेल्थ के वो बुक के बारे में, हेल्थ एजुकेशन के बारे में वो बातें, वही क्वेश्चन जो है, वही जो है आस्पेक्ट है, उनका ही आपने उत्तर हर हालत में देना है। Name different type of sects, ये बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आता है।